अगर दुनिया सोच रही है कि 41 किलोमेटर लंबी और 10 किलोमेटर चौड़ी गाजा पट्टी में ही जंग चल रही है तो ये बहुत बड़ा भ्रम है अब पूरे मड़ी इस से लेकर पश्चिमी एशिया तक भयंकर बारुदी द्वा के शुरू हो चुके है इसराइल गाजा से लेकर लिबनान तक और लिबनान से लेकर सीरिया तक 6 फ्रंट पर जंग करने का दावा कर रहा है जब कि हमास, हिजबुला और अब इरान दावा कर रहे हैं कि उनके लड़ाके इसराइल से तब तक जंग करेंगे जब तक कि इसराइल का वजूद खत्म नहीं हो जाता यहुदी देश इसराइल से नफरत का आलम यह हो चुका है कि अब इसराइल पर 400 से ज़्यादा आत्मगाती हमले करने की तैयारी अकेले इरान ही कर रहा है इरान ऐसा क्यों कर रहा है? इसे ज़रा समझ लीजिए इरान के दावों के मताबिक इसलामिक रिवलुशनरी कार्ड कॉर्प्स के ब्रिगेडिय जनरल सेद रजी मुसावी को इसराइल ने सीरिया में मार डाला है दावों के मताबिक मुसावी को हवाई हमले में इसराइल ने मारा है इधर Middle East से जुड़े जानकारों के मताबिक इरान के ब्रिगेडिय जनरल सेद रजी मुसावा के मारे जाने से पूरे Middle East और पश्ची मेशा में बहुत बड़ी जंग शुरू होने वाली है ब्रिगेडिय जनरल की मौत इरान का बारूदी बदला इरान के राष्ट्रपती इब्राहीम रईसी ने साफ कहा कि सीरिया में हवाई हमले में ब्रिगेडिया जनरल रजी मुसावी को मारने के लिए इसराइल को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी इरानी राष्ट्रपती ने साब कहा बिना कोई शक के ये कारवाई क्षेतर में कब्जा करने वाले जायोनी शासन यानि इसराइल की हताशा, असहायता और अक्षमता का एक और संकेत है इरानी कमांडर सायल रजी मुसावा की सीरिया में हत्या के बाल पूरे इरान में जबर्दस आख्रोश है इरान की विदेश मंतरी ने इसराइल को तबाह करने तक की धमकी दे दी है मुसावी की हत्या को लेकर इरान में जगा जगा प्रदर्शन हो रहा है इसराइली स्ट्राइक से बढ़के एरान ने अब बतले की योजना बनाई है उधर इसराइली रक्षा मंत्री गैलेंट ने भी इस बात को स्विकार किया है कि गाजा में चल रहे युद्ध के बीच इसराइल पर साथ अलग-अलग थेट्रों में हमले जारी है अलाकि उन्होंने छे फ्रंट पर जोरदार परटबार का दावावी किया है अब सवाल उठता है आखिर इसराइल ने सीरिया में घुसकर इरानी कमांडर ब्रिगेडिया जनरल सेद रजी मुसावी को क्यो मार डाला आईए कुछ और खास जानकारी भी आपसे साजा करते हैं दरसल ब्रिगेडिया जनरल साइद रजी मुसावी की मौत से इरान बुरी तरह से बौखला गया ये पूरी टीटेल देखिए इस वक्त आपके सामने मौजूद है इरान ने धंकी दी कि इसरेल के अंत की उल्टी जो गिनती है वो अब शुरू हो चुकी है साथ ही साथ हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे सिरिया के उत्री पूर्वी दमश्क में आई आर जी सी के ब्रिगेडिया जनरल रजी मौसवी को मारा गया और इरानी मीडिया की खबर यहाँ पर क्या कहती है इरानी मीडिया की खबरों के मताबिक ब्रिगेडिया जनरल मुसावी दोपर दो बजे तक इरानी दूतावास में मौजूद थे दूतावास दोपर करीब एक बज़े घर में धमाका होता है और बगीचे में जाकर लाश गिर जाती है जी हाँ दोपर दो बज़ तीन बज़े का वो वक्त था जब ब्रिगेडिया जनरल मुसावी घर पहुंचे घर पहुंचने के बाठीक उसी वक्त इरानी दावों के मताबिक इसरेल की तीन मिसाईलों ने ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी के घर को कुछ इस तरह से उड़ा दिया और इसके बाद आपको ये बताते हैं हुआ क्या चश्मदीदों ने जो देखा उसके मताबिक अब आपको बता रहे हैं इसरेली मिसाईलों का धमाका इतना जूरदार था इतना जबरदस और खौफनाक था कि ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी का शब जो है वो घर से उचल कर कुछ इस तरह से बगीचे में जा गिरा सोचकर ही रौंगते खड़े हो जाते हैं दैश्रत भर जाती है और उनका पूरा घर देखे किस तरह से तबहा यहाँ पर हो जाता है हम बात कर रहे हैं उत्तर पूरवी दमिश्क सीरिया दोपहर तीन बज़े और घर में धमाका होता है और लाज जो है वो बगीचे में गिर जाती है बताया ये भी जा रहा है कि मुसावी इरानी सेना के कमांडर कासिम सुलेमानी के सहयोगी थे यानि कि सहयोगी यहाँ पर बताये गए जिन्हें अमेरिका ने साल 2020 में मार गिराया था ये वो साल था साल 2020 लेकिन जबकि इस्रेल का जो दावा है वो है इस्लामिक रिवॉलुशनरी गार्ड कॉप्स के बिरगेडिया जनर्र साइद रजी मुसावी ईरान के सैन्न अभیانो को कॉडिनेट कर रहे थे यानी जिनका जिकर वसक्त हम यहाँ पर कर रहे हैं हजबुला को हतیuent सप्लाई कर रहे थे और हमास की बी पूरी पूरी मदत कर रहे थे इसरेल का भी ये दाओा है कि मुसावी लगातर लगातर इसरेल पर हजबुला से हमल यहापर कर वा रहे थे एक अगदाम नजवान मर्दोने वर बरकलाफ कंवंशियों हाई बेनलमलली अगदाम रजीम सहियोनिस्टी अन्जाम शुद के तबीयतन हक मुकाबले बराए किशवर गुर्बानी महफूज हस वर तूर तबीयी पासुख इन जनत खुदिश रो दर वागए दर शरायत मुना खतरनाक प्लान बनाया है। इरान ने फिदाईन हमलों से इसराइल को देहराने की योजना बनाई है। इसके लिए अफगान लड़ाकों की भरती कर रहा है। शुतरों के मताबिक अफगान लड़ाके इसराइल पर आत्मगहाती हमले करेंगे। गाजा जंग और सीरिया में इसराइली स्ट्राइक से बढ़के इरान का प्लान दुनिया भर में इसराइली ठिकानों को निशाना बनाने का है इरान इसराइल में आत्मगाती हमले कर सकता है इसके लिए उसने खतरनाक प्लानिंग की है सुत्रों के मताबिक जनरल हामेद अब्दुलाही के नेट रुत्वों में एरान के इसलामिक रिबॉलुशनरी गार्ड कॉप्स आरपार के जंग की तैयारी कर रहे हैं सुत्रों के दावों के मताबिक आई आर जीएस के कुद्स फोर्स की यूनिट चार सो इसराइली ठिकानों को चिन्हित कर चुकी है जहां पर आत्मगाती हमले की योजना है इसके लिए अफगान लड़ाकों की बकायदा भरती भी जारी है अपने समर्थक समुहों के खिलाफ इसराइल और अमेरिकी स्ट्राइक से बौख्राए इरान ने अक्रमक रुख अक्तियार कर लिया है साल 2020 में इरान के टॉप कमांडर कासिम सुलिमानी को अमेरिका ने इसी तरह से हवाई हमले में मार डाला था ठीक उसी तरह से इसराइल ने ब्रिगेडिय जनरल मौसावी को मार डाला है इरान के विदेश मंत्री ने इसराइल की उल्टी गिंती का दावा करना शुरू कर दिया है प्रिगेडिया जनरल स्यद रजी मुसावी की शाहदत पर मैं इरान और सीरिया दोनों देशों के प्रती अपनी आर्दिक सम्वेदना व्यक्त करता हूँ इस सम्वान्य शहीद ने आतंकवादियों के खिलाफ एरान और क्षेतर की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए शहीद हज कासिम सुलिमानी के साथ कई वर्षों तक महादुरी से लड़ाई लड़ी अब देल अवीब की एक कठिन उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है गाजा में भले ही इसराइली सेना ने बढ़त बना रखी हो लेकिन इसराइल के पी-ए-म नेतनियाहू को भी मानना पड़ा कि गाजा युद्ध में इसराइली सेनी काफी संख्या में मारे गए हैं जो हालाद को और पत्तर बना रहे हैं यह हालाद अब मिडल एस से लेकर पश्चिमी एशिया तक खराब हो चुके हैं क्योंकि हूथी और इरान समर्थित कताईब हिजबला लड़ाकों ने इसराइल और अमेरिकी सेन्ने अटों पर एक साथ हमले शुरू कर दिये हैं पहले आप यह जान लीजिए कि हूथी और इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिका पर कहां कहां हमला किया है अमेरिका ने ये तो नहीं बताया कि इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिकी सेना पर कब हमला किया था लेकिन ये जरूर बताया कि उत्तरी एराक में मौझूद अमेरिका के एरबिल एर बेस पर ड्रोन से हमला किया गया था अमेरिकी रक्षासचीव लॉयड आस्टिन के मुताबिक इराक में अमेरिका सैनिकों पर ये हमला इरान समर्थिक कताईब हिजबुला के लड़ाकों के इस हमले में वैसे तो कई अमेरिकी सैनिक घायल हुए लेकिन तीन सैनिक बेहत दंफिर रूप से घायल है कताईब हिजबुला ने अमेरिकी सैनिकों पर डोन से हमले कैसे किये इसकी जानकारी नहीं दी गई और नहीं घायल अमेरिकी सैनिकों के नाम बताई गए इराक में कताईब हिजबुला के हमलों से अमेरिका बॉखला गया है Middle East से लेकर पश्चिप एशिया तक इसराइल और अमेरिकी सेन्य ठिकानों पर हो रहे हमले साबित कर रहे हैं कि इरान रूस की शेह पर अब जंग में खुल कर पूदने लगा है हो थी चुन-चुनकर समंदर में इसराइल और अमेरिकी जहाजों और टेंकरों पर हमले कर रहा है यही वजा है कि अब अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला के लडाकों पर ऐसा भीशन हमला किया है हम आपको बताते हैं कि अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला लडाकों पर जोरदार एर स्ट्राइक की है जड़ा देखे कैसे अमेरिकी रक्षा सचीव लॉयड आस्टिन के मताबिक अमेरिकी सेना ने इरान समर्थिक कताईब हिजबुला पर भीशन हवाई हमले किये है कताईब हिजबुला पर अमेरिका ने ये हमले इराक और सीरिया में किये है सोमबार यानि 25 दिसंबर को अमेरिकी सेना ने कताईब हिजबुला पर हमला किया था लडाकों विमानों और मिसाइलों से इरान समर्थित कताईब हिजगुला लडाकों के तीन ठिकानों को अमेरिकी हमले में तबाह करने का दावा किया गया है। ख़बर के मताबिक अमेरिकी सेनिकों के खायल होने के बाद राश्ट्रपती जो बाइडन ने इरान समर्थित मिलीशा समूहों के खिलाफ जवाबी कारवाई का आदेश दिया था जिसके बाद ये हमले किये गए अमेरिकी सेनिकों ने इराक में कताई विजगुला और कई समूहों की ओर से इस्तेमाल की जाने वाली तीन ठिकानों पर हमले किये ये सटीव हमले इराक और सीरिया में अमेरिकी अधिकारियों के खिलाफ इरानी प्रायोजित मिलीशा हमलों का जवाब है कताई विजबुला सरी के समूहों ने आर्बिल एर बेस पर हमला किया था इसराइल और अमेरिका इस वक्त मिडल इस्ट और पश्चिमी एशिया में डबल युद्ध से जूज रहे हैं बी-म नेतनियाहू को लग रहा था कि हमास युद्ध विराम इसराइल की शर्तों पर जरूर करेगा लेकिन अब खबर आ रही है कि हमास के टॉप कमांडर्स ने साब दावा कर दिया है कि हमास सीसवायर नहीं करेगा और नहीं कोई समझोता वो आखिरी दम तक जंग करेगा गाजा पट्टी में इस वक्तरी गाजा से ज्यादा भीषण जंग दक्षणी गाजा में चल रही है हालात ये हो गए हैं कि इसराइल और हमास की जंग धमने की एक और उम्मीत को बड़ा जटका लगा है 24 दिसंबर को इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि हमास और इसलामिक जिहाद आतंकी संगठनों ने इजिप्ट या कहें मिस्र के उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है जिसमें कहा गया था कि अगर ये दोनों संगठन गाजा की हुकूमत किसी तीसी ताकत को सौब देते हैं तो इसराइल पर्मनेंट सीज फायर कर देगा लेकिन हमास के टॉप कमांडर्स ने इस प्रस्ताव को पूरी तरह से खारिश कर दिया है हम आपको हमास नेता यहिया सिनवार का वो दावा दिखाने जा रहे हैं जिसमें इसराइल सेना को भारी दुपसान का दावा किया गया हमास के कसाई का दावा मार दिये 1500 इसराइली सेनिक इसराइल की मीडिया रिपोर्ट के मताविक हमास के टॉप नेता और कमांडर यहिया सिनवार ने दावा भी किया कि हमास की सिन शाखा अलकसम ब्रिगेड ने 5000 स्यदिक इसराइली सेनिकों को निशाना बनाया और उन में से करीब 500 इस्राइली सेनिकों को मार डाला है हालागि ऐसा कोई आंकड़ा इस्राइल की ओर से जारी नहीं किया गया है हमास नेता सिन्वार ने इस्राइली सेन्य उपकरणों को नश्ट करने की संख्या के बारे में भी पढ़ा चड़ा कर दावा करते हुए कहा कि हमास ने 750 इस्राइली सेन्य वाहनों को तबाह कर दिया है सिन्वार ने इसराइल का जिक्र करते हुए कहा कि उसके कब्जे को मान लेने की शर्तों पर कभी समझाता नहीं होगा और नहीं हमास कभी सरंडर करेगा दूसरी तरफ इसराइल के प्रधान मंतरी बेंजामिन नितनियाहू ने गाजा का दोरा किया है और साफ शब्दों में कहा कि हम फिर साफ करदेना चाहते हैं कि इसराइली सेना इस जंक को तक तक बंद नहीं करेगी जब तक भो गाजा में मौजूद हर अदनकी संगतन का गवसा खट नहीं करदेगी हमेस शुक्रख टी शुब ननसी बाइडन अजने का इसराइल की फिर साफ नहीं करें अला की इसराइल के भीशन हमलों से गाजा लगबग ताबा हो चुका है जड़ादे किये, पलस्तिनी किस हलाद मेपहन चुका है इसराइल के ऑपरेशन स्वार्ड आउफ आईरन के तहत इसराइल ने सबसे ज़्यादा भीशन हमले उत्री गाजा में किये हैं साल 2023 में गाजा पट्टी में हुए इसराइली हमलों में अब तक एक लाग से ज्यादा इमारतें गाजा में तबाह हो चुके हैं उत्री गाजा की लगबग 11 लाक क्यावादी में से 85 फीसदी फलिस्तीनी हमास समर थक भाग चुके हैं ज्यादा तर फलिस्तीनी उत्री गाजा से दक्षिनी गाजा की तरफ भागे हैं इसराइल की IDF का दावा है कि उसने 7 अक्टूबर से अब तक 22,000 से अधिक टार्गेट्स पर हमला किया है और उन्हें तबाह कर दिया है 80 दिनों से ज्यादा की जंग में इसराइल ने हमास के हर उस ठिकाने को तबाह किया है जहां से हमास या तो हमला कर रहा था या फिर उसके लड़ाके च्छिपे हुए थे अमेरिकी मेडिया की रिपोर्ट के मताबिक इसराइल ने दक्षणी गाजा में भयानक बंबारी शुरू कर दी है दक्षणी गाजा में इसराइली वायू सेना 907 किलो के सैक्डो बं गिरा रही है एक्सपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने भी किसी देश के रियाईशी इलाके में इतने बम नहीं गिराए है कुल मिलाकर हमास, हिजबुला, कूथी और इरान इसराइल के लिए नासूर बनते जा रहे हैं अब देखना होगा इरान अपने कमांडर की मौक का बदला कैसे लेगा